हेलो बच्चों, और कैसा चल रहा है? उम्मीद है सारे अच्छे होंगे। तो जैसा कि हम यहाँ पर आपका बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग बेस करने के लिए NCERT SERIES कर रहे हैं। होता क्या है कि हमें ऐसा लगता है कि यदि NCERT आपने अच्छे से समझ रखा है और इसको समझने के बाद खुद से एप्लीकेशन ऑफ माइंड से उस लेवल के ही यदि आप एग्जाम्पलर के क्वेश्चन कर रखे होते हैं तो आपको इन फ्यूचर कभी कोई डिफिकल्टी नहीं आती है। ये हमारी जनरल मिसकंसेप्शन है कि सर NCERT तो आसान होता है और टफ करवाइए। होता क्या है कि जब हम टफ करते हैं तो उसमें से 10 में से 2 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन होते हैं, टाइम वेस्ट होता है। हमें अपने कैपेबिलिटी के हिसाब से जो कि इंक्रीज होता है फंडामेंटल यानी NCERT SERIES से, पहले आप इसको अच्छे से समझ लो, उसके बाद आपको ट्वेल्थ में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। यदि आप ट्वेल्थ में हो तो अभी से ही दिक्कत होनी बंद हो जाएगी। आपने सोचा कि आपने NCERT कर रखा है, लेकिन बच्चों आपने अच्छे से नहीं किया होगा, अदरवाइज आपको ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से सारा समझ में आता। तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए हमने NCERT SERIES लॉन्च किया है। इसके जानते हैं कि ये धीरे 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 आपके समझ में आएगा, लेकिन ये बहुत ही अच्छी सीरीज है बच्चों। तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पर आज करने वाले हैं 2.3। 2.3 का मतलब समझ रहे हो, यहाँ से फंक्शन शुरू हो जाता है, यहाँ से फंक्शन शुरू हो जाता है, जो कि बहुत यूज होता है आने वाले टाइम में, इलेवेंथ में भी और ट्वेल्थ में तो हर टॉपिक में फंक्शन ही फंक्शन होता है। पूरा का पूरा कैलकुलस जो है वो फंक्शन पर बेस्ड है बच्चों, ठीक है। तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए हम स्टार्ट करते हैं relation and last exercise, that is exercise 2.3। Clear है? चलो आगे देखते हैं। तो इसमें हम रिलेशन एंड फंक्शन में आगे बढ़ने से पहले, यानी एक्सरसाइज 2.3 के क्वेश्चन करने से पहले हमें ये ध्यान देना होता है कि कौन सा ऐसा रिलेशन है जिसको हम फंक्शन बोल सकते हैं, ठीक है। तो रिलेशन जो है बच्चों, जैसे ये है रिलेशन, ये रिलेशन आपने देख रखा है, है ना। रिलेशन का मतलब simply subset of Cartesian product of two non empty set, ये आपने देखा। अब वो फंक्शन कब बदल जाएगा तो वो देख लेते हैं। ये पूरा का पूरा फंक्शन हो जाएगा, है ना। तो ये कब हो जाएगा, तो इसके लिए आपको कुछ कुछ केसेज याद रखने हैं, है ना। यानी क्या क्या वो होना चाहिए जिसके बेसिस पर आप ये कर सकते हो, ठीक है। सपोज हमने ये दो सेट बनाए, क्योंकि हमें तो रिलेशन को किसमें लेना है, फंक्शन में लेना है। बहुत ही आसान चार कंडीशन होते हैं, बहुत ही आसान चार कंडीशन होते हैं बच्चों। सेट ए ले लिया और सेट बी ले लिया, ठीक है। इसके एलिमेंट ले लेते हैं, सपोज वन टू का फोर और इसका ले लिया ए बी सी डी, ऐसा कुछ ले लिया, ठीक है। समझने के लिए हम फंक्शन को क्या लेते हैं पता है, प्लेन मिरर लेते हैं। समझने के लिए ले रहे हैं बच्चों, ये होता नहीं है, मतलब just equivalent to a plane mirror. ये हमने प्लेन मिरर लिया है। अब प्लेन मिरर की प्रॉपर्टी जो ऑलमोस्ट होती है वही प्रॉपर्टी फंक्शन की होती है। जैसे आप प्लेन मिरर के सामने जाते हो, ये गया, ये ऑब्जेक्ट है, है ना, ये क्या है बच्चों, ऑब्जेक्ट। और ये वाला जो होता है ये इमेज सोचते हैं, सोचते क्या, बहुत जगह लिखा हुआ भी रहेगा, है ना। ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है और इसको बोल रहे हैं हम प्लेन मिरर, ठीक है। तो जैसे आपने देख रखा होगा कि प्लेन मिरर के सामने, देखे ही होगे, देखते ही रहते होगे, तो प्लेन मिरर के सामने यदि एक आदमी जाता है तो एक ऑब्जेक्ट का, यानी एक आदमी का एक प्लेन मिरर में एक ही तो इमेज होता है, यानी ये फर्स्ट कंडीशन हो गया, यानी वन ऑब्जेक्ट है ना। फर्स्ट कंडीशन क्या हो गया बच्चों, आपको ये चार कंडीशन याद रखना है। One object in set A, केवल और केवल वन ऑब्जेक्ट का एक ही इमेज होगा, एक के दो नहीं बनते हैं इन सेट ए, है ना। One image in set B, one image in set B, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। सोचो कहीं पर कोई बोलता है एक का दो, एक का दो, तो थोड़ा ब्लैक टिकट जैसा नहीं लगता है। एक ऑब्जेक्ट के दो इमेज नहीं हो सकते, तीन नहीं हो सकते, एक ऑब्जेक्ट है तो एक इमेज होगा, बस यही प्लेन मिरर की प्रॉपर्टी हो गई। दूसरा देख लो भाई, यदि प्लेन मिरर के सामने दो लोग गए तो क्या यह हो सकता है उसका एक इमेज बने? यस सर, हो सकता है। यदि कोई प्लेन मिरर ऐसा है, इसके सामने छह फीट गया, थोड़ा हट्टा कट्टा, इसके पीछे पांच फीट वाला स्टैंड अप है तो दिखेगा ही नहीं, ये तो एक ही दिखेगा ना। पीछे वाला चार फीट वाला भी हो जाए, दो फीट वाले भी हो जाए, कोई और दूसरे एनिमल टाइप के हो जाए, तो ये सारे के सारे ऑब्जेक्ट का एक इमेज बन सकता है बच्चों, ठीक है। यानी सेट ए के एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट का सेट बी में एक इमेज बन सकता है, यानी मोर देन वन, ठीक है, मोर देन वन ऑब्जेक्ट, ठीक है, more than one object in set A can have, ठीक है, इन सेट ए क्या हो सकता है, can have one image in set B, one image in set B, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है।
याद रहेगा एकदम से। मतलब एक का एक से ज्यादा नहीं बन सकता, दो का एक बन सकता है, ठीक है। तीसरा वाला है, जैसे आप जानते हो कि प्लेन मिरर के सामने कोई गया, क्या ये हो सकता है उसका इमेज ही ना बने? नहीं, ऐसा नहीं केस लेना है कि जाने वाला मिस्टर इंडिया या मिस्टर एक्स है या रूम में लाइट नहीं है, ये वाला केस नहीं लेना है, ओनली रियल केसेज। तो इसका मतलब सेट ए में यदि कोई है तो उसका एक फिक्स निश्चित इमेज तो बनेगा ही, निश्चित इमेज तो बनेगा ही, कोई छूटना नहीं चाहिए। इन जनरल ये भी याद रख सकते हो कि यदि कोई आया है सेट ए में आया है, यानी अर्थ पर कोई आया है, तो उनके लिए कोई ना कोई आया ही होगा बच्चों, वो छूटेगा नहीं, तो ये भी ध्यान देना है आपको, ठीक है। तो इसका मतलब सेट ए में कोई एलिमेंट नहीं छूट सकता है ना, no one element, no one element in set A, ठीक है। यानी इसी को और अच्छे से इंग्लिश में लिख सकते थे, each and every object in set A can have a fixed यानी unique relation with set B. No one element in set A can be related का उल्टा क्या होगा, non related with set B, non related with set B, यानी जो है उसका कहीं ना कहीं किन्हीं न किन्हीं के साथ इमेज तो बनेगा ही बच्चों। और चौथा जो है ना वो मिरर से हटके होता है, प्लेन मिरर से हटके होता है कि फोर्थ में यानी सेट बी में एलिमेंट छूट सकता है, फोर्थ यानी सेट बी में एलिमेंट छूट सकता है बच्चों, यानी सेट बी में, सेट बी में जो एलिमेंट है वो छूट सकता है, है ना। एलिमेंट क्या हो सकता है, छूट सकता है, यानी इसको इंग्लिश में क्या बोल सकते हैं बच्चों, there may be a number of elements in set B which have no relation with set A. तो आपको इन्हीं चार कंडीशन, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाले चार कंडीशन है बच्चों, और यहां से आप फंक्शन देख सकते हो। जैसे रिलेशन देख रहे थे तो रिलेशन में वन का रिलेशन सबके साथ था ना, वो तो रिश्ता था। रिलेशन किसी भी टाइप का होता है, बताने लायक या नहीं भी बताने लायक है, छिपाने लायक भी होते हैं। हम लोग के उम्र मतलब एट द एज ऑफ ट्वेंटी में ज़्यादा छिपाने वाले होते हैं, लेकिन फंक्शन उसको बोल देते हैं जो सोसाइटिकल इफेक्ट की वजह से सबको बताया जा सके, है ना, कि फंक्शन हो गया यानी अच्छा हो गया। इस वजह से जेई एडवांस का सिलेबस कैलकुलस में फंक्शन से होता है शुरू, और जेई मेन में है वो रिलेशन के कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं बच्चों, लेकिन फंक्शन तो सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट है हर जगह का, ठीक है। तो चलो यहां से हम देख सकते हैं ना कि वन का, वन का यदि आप देखो तो वन का हो गया ए सपोज, ठीक, फोर का क्या हो गया, बी हो गया, कोई दिक्कत नहीं, और टू का भी बी हो गया। तो ये सारा का सारा ये जो हम रिप्रेजेंटेशन किए हैं ये फंक्शन है ना, ठीक है सर। सेट ए में नहीं छूट रहा है, सेट बी में छूट भी सकता है। तो यहां पर आपका डोमेन वगैरह क्या हो गया, डोमेन का मतलब जो रिलेशन में एक्सरसाइज 2.2 में हमने बताया था कि all related elements of set A, तो इसका मतलब ये हो गया डोमेन, है ना, ये हो गया रेंज ए और बी, ये पूरा का पूरा कोडोमेन सेम रह गया, ठीक। तो कैसे फंक्शन डिफाइंड करते हैं और क्या होता है बच्चों, है ना। तो सेट ए के एलिमेंट को एक्स द्वारा लिखा जाता है, सेट बी के एलिमेंट को वाई द्वारा लिखा जाता है, और बीच में यहां से क्या आ गया भाई, फंक्शन आ गया। ये क्या हो गया, फंक्शन, ठीक। तो इसी को समझने के लिए एक तो ये चार कंडीशन आपको याद रखना है, दूसरा क्या याद रखना है सर, देखो फंक्शन जो है वो सेट ए से सेट बी में जा रहा है, सेट ए के एलिमेंट को एक्स, सेट बी के एलिमेंट को वाई, दैट is हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to f x, y is equal to f x, this is the basically a function, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब देखो फंक्शन क्या होता है बच्चों, जैसे ये डब्बा बनाए ना, तो फंक्शन एक मशीन होता है। फंक्शन क्या होता है, मशीन। कोई भी हम डब्बा यहां बना दें, ठीक है, तो ये है फंक्शन, ये एक मशीन होता है। अब इसके अंदर यदि कोई जा रहा है, है ना, अंदर क्या जा रहा है सर, इसके अंदर यदि कोई जा रहा है उसको इनपुट बोलेंगे, और जब जाएगा तो बाहर आएगा कुछ, ठीक। तो जो जा रहा है बच्चों उसको बोलते हैं इनपुट, ठीक, ये एक्स हो गया। और यदि फंक्शन एफ ले रहे हैं, है ना, तो जो बाहर आ रहा है उसको क्या बोलते हैं, आउटपुट। तो ये बाहर आ जाएगा एफ ऑफ एक्स, ठीक है, ये होता है एफ के साथ लग के। अब जैसा मशीन का नाम है, जैसे मशीन का नाम रेफ्रिजरेटर है, तो अंदर में कुछ भी जाएगा इलेक्ट्रिक में तो बाहर ठंडी हवा आएगी, सामने से आएगी ना, ठंडा हो जाता है, लेकिन पीछे से गर्म होता है। सेम वही एयर कंडीशन के साथ होता है। लेकिन यदि मशीन का नाम लॉगरिथमिक फंक्शन है, मशीन का नाम यदि आप रख लो कुछ भी और ले सकते हैं, मैं भूल रहा हूं कि क्या क्या है, मतलब माइक्रो एवन ले लेते हैं, मशीन का नाम एक्सपोनेंशियल फंक्शन ले लेते हैं, मशीन का नाम ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन ले लेते हैं। तो these are the types of function जिसको आपको अच्छे से समझना है। तो इस लेक्चर के बाद जब आपका ये NCERT 2.3 तक हो जाएगा तो मैं बहुत ही अच्छे से पीस वाइज फंक्शन जिसमें बहुत बच्चों को दिक्कत होती है मॉडुलस, ग्रेटेस्ट और फ्रैक्शनल का लाइव लेक्चर आऊं लेके आऊंगा, ठीक है। तो वहां पर ये ज्यादा हम करेंगे फंक्शन के बारे में, ठीक है। तो यहां आपको बस एनसीईआरटी पॉइंट ऑफ व्यू से ये देखना है, इसको बोलते हैं बच्चों डोमेन। इसको क्या बोलते हैं? डोमेन। डोमेन का मतलब क्या हो गया? डोमेन का मतलब क्या हो गया? द वैल्यूज ऑफ एक्स या इंटरवल, है ना, the values of x for which क्या हो गया? For which f x is, for which f x is real. Complete calculus जो है वो रियल पर बेस्ड है। एफ एक्स को रियल होने के लिए जो एक्स का वैल्यूज है उसको डोमेन बोलते हैं और इसको बोलते हैं रेंज। बीच में कोडोमेन तो लाइफ का ऑप्शन है ही। ये हो गया आपका मिरर इमेज, यानी मिरर इमेज ऑफ डोमेन, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। तो डोमेन और रेंज ये अच्छे से याद रखना है बच्चों। अब यहां पर एक तो फंक्शन एक मशीन है, बेसिक क्वेश्चन भी ले सकते हो और डोमेन रेंज का कंडीशन भी याद रखना है। रूट वगैरह है तो अलग हो जाता है, नहीं है तो अलग हो जाता है, जैसे मशीन जैसा। यदि आप f x is equal to लिए हो सर, एफ एक्स यदि one minus x upon one plus x है, तो यदि मैं पूछूं कि सर बताओ फाइंड एफ ऑफ थ्री क्या होगा, तो x के जगह पर यदि थ्री रखोगे तो एल एच एस में x के जगह पर थ्री रखोगे, मशीन है ना वो, जैसा इनपुट वैसा ही आउटपुट, तो x के जगह पर थ्री, तो ये आ गया आपका one minus three upon one plus three, तो ये कितना आ गया one minus three minus two upon four, that is minus of half. तो ये आपको ध्यान देना है। क्लियर है बच्चों? तो ये अच्छे से समझना है। तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए और डोमेन रेंज आपको बताया गया होगा, यहां पर हम कुछ कुछ शॉर्ट ट्रिक्स ही कर रहे हैं और इसके बाद अब क्वेश्चन शुरू कर लेते हैं। बस 2.3 यानी फंक्शन NCERT में कम दिया हुआ है, लेकिन जो मेन है वो हम आपको लाइव लेक्चर में बताएंगे। ठीक है बच्चों, चलो आगे जल्दी से करते हैं। तो एक्सरसाइज 2.3 का फर्स्ट क्वेश्चन जो है, which of the following relations are function, यानी डेफिनेशन है, give reasons if it is a function determine its domain and range. अब यहां पर आपको क्या ध्यान देना है, जैसे यदि आप फर्स्ट की बात करो तो फर्स्ट में टू का वन है, फाइव का वन है। देखो सेट ए का फर्स्ट एलिमेंट होता है वो देख लेते हैं। तो यदि आप फर्स्ट की बात करते हो, ठीक है सर, आप फर्स्ट की बात करो, फर्स्ट है यहां है, है ना, देखते हैं फर्स्ट के लिए, यदि आप इसके लिए देख रहे हो तो इसमें सेट ए में कौन कौन से एलिमेंट है, टू, फाइव, एट, इलेवन, फोर्टीन, सेवनटीन, है ना, टू, five eight eleven fourteen seventeen, तीन तीन का गैप लग रहा है वैसे, ठीक है, two five eight eleven four, हाँ, और राइट हैंड साइड में वन है, तो एक से ज्यादा का एक हो सकता है, एक से ज्यादा का एक हो सकता है ना बच्चों, ठीक है सर। ये देखो इसका, इसका सबका ये हो सकता है ना, इसका मतलब ये तो एक फंक्शन है, so this is a function, ये हो गया फंक्शन। और क्वेश्चन में बोल रहा है कि यदि ये फंक्शन है बच्चों, तो जब फंक्शन है तो इसका डोमेन क्या होगा, तो ये आ गया डोमेन, तो डोमेन आ गया इसका, ठीक है बताता हूं, टू है, फाइव है, एट है, इलेवन, फोर्टीन और सेवनटीन, ये इसका डोमेन आ गया। और रेंज क्या है, रेंज का मतलब केवल एक ही एलिमेंट है, दैट इज वन। तो इस तरीके से आप ध्यान दे सकते हो। चलो ये तो हो गया फंक्शन है। सेकंड वाला जो है टू वन फोर टू, सेकंड वाला देख लेते हैं सर, ठीक है देखते हैं। सेकंड वाला देखो, ये हम ले लेते हैं और ये एक ले लेते हैं। यहां पर टू है, फोर है, सिक्स है, two four six eight ten twelve और फोर्टीन, और दूसरे में क्या है one two three four five six seven, one two three four five six seven, बस हर एक का हर एक के साथ एलिमेंट है। तो ये तो और आसान लग रहा है ना बच्चों। टू का वन के साथ है, देखो टू का वन है, फोर का टू है, है ना, बस सिक्स का थ्री है, एट का फोर है, टेन का फोर ये है, ट्वेल्व का ये है और फोर्टीन का सेवन। तो सारे के सारे तो एलिमेंट कहीं ना कहीं तो इन्वॉल्व है ही, एकदम सही। इसका मतलब देखो सेट ए में एलिमेंट नहीं छूटना चाहिए, वैसे तो वो दिया ही नहीं है, सब जो है सेट बी में छूट भी सकता था, बस एक का दो नहीं होना चाहिए, वो तो नहीं दिया हुआ है यहाँ, ठीक है। So this is a function, ये भी एक फंक्शन है, यानी फंक्शन है, और इसका डोमेन ये पूरा है, दिस इज डोमेन, और ये पूरा का पूरा रेंज है, क्योंकि कोई छूट भी तो नहीं रहा है ना। रेंज का मतलब मिरर इमेज, यदि सेट बी में कोई एलिमेंट छूट जाता तो वो रेंज में नहीं आता है ना, तो इस तरह से ध्यान देना है। तीसरा वाला देख लेते हैं, तीसरा वाला क्या है सर बताओ, ठीक है अभी बता रहे हैं। तीसरा वाला है, इसमें कम एलिमेंट है, चलो यही ले लेते हैं, है ना। तो यहां पर वन है और टू है, यहां पर थ्री है और फाइव है, ठीक। तो देखो किस तरह का रिश्ता दे रखा है आपने, 2.2 तो अच्छे से कर रखा है ना, उसके बाद ये सब देखो सीक्वेंस वाइज समझते हैं। तो वन थ्री का मतलब one is related with three, one five oh no, one के दो ऑब्जेक्ट मतलब दो रिश्ते हो गए, एक ऑब्जेक्ट के दो रिश्ते, एक का दो, ब्लैक लग रहा है ना, इसका मतलब ब्लैक में टिकट, तो वो तो नहीं हुआ है ना। टू का फाइव ये तो ठीक था, लेकिन ये वाला जो है मामला इसकी वजह से ये नहीं होगा। सो not a function, यानी तीसरा वाला फंक्शन नहीं है बच्चों, ठीक है, ये वाला फंक्शन नहीं है। क्यों नहीं है ये भी रीजन देना है, क्योंकि एक एलिमेंट वन है जिसके दो रिश्ते हैं, तो एज पर डेफिनेशन यहां नहीं होना चाहिए। मतलब जो चार कंडीशन है, भले चारों वैलिड ना हो लेकिन कोई रिस्ट्रिक्शन भी ना हो, चार में से चारों वैलिड भले ना हो लेकिन कोई रिस्ट्रिक्शन आ गया तो रिस्ट्रिक्शन हाईलाइट पहले होता है, बहुत तेजी से आप निगेटिविटी हाईलाइट होते हो, है ना। तो इस वजह से ये वाला फर्स्ट क्वेश्चन आसान है कि नहीं आसान है बच्चों? एकदम सही। चलो सेकंड क्वेश्चन करते हैं। Find the domain and range of the following. अब फंक्शन डिफाइंड कर लिए तो डोमेन और रेंज बता देना है, एकदम आसान है। देखो इसमें क्या है, फॉलोइंग रियल फंक्शन। देखो ये एफ एक्स दिया हुआ है तो हमें कंडीशन क्या लिखना होता है, for f x is to be real, for f x is to be real, f x को रियल होने के लिए, ठीक है, मॉडुलस है तो मॉड के अंदर तो कुछ भी हो सकता है, है ना, x must be real, x must be real। अब देखो सर ये कौन सी बात है, that is domain is R, domain of the function is R, यानी कंप्लीट रियल नंबर। अब देखो कुछ बच्चे सोचते हैं सर मॉडुलस का क्या फायदा हुआ, हमें केवल रिस्ट्रिक्शन ध्यान देना होता है। इसमें थ्योरी में ये है, आपको ये ध्यान देना है कि रूट एफ एक्स जो है बच्चों, रूट के अंदर यदि कोई है तो ये तब रियल होगा, तब रियल होगा। कब रियल होगा, चलो, if and only if f x greater than equal to zero, बस ये एक कंडीशन ये हो गया। दूसरा डिनोमिनेटर कुछ भी हो सकता है बच्चों, यानी one upon f x denominator में पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, लेकिन कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। तो f x not equal to zero. बस ये दो कंडीशन आपको पूरा का पूरा NCERT कवर कर देता है, ठीक है, डोमेन और तो बेसिकली जहां जो कंडीशन होता है ना हम उसको याद रखते हैं बच्चों। अब यहां पर इस क्वेश्चन में मॉडुलस है, रूट है क्या, बोलो नहीं है, डिनोमिनेटर है तो नहीं है, तो डोमेन आर हो गया, बस सिंपल से लॉजिक। चलो दूसरा वाला देखते हैं, सर इसमें तो है, ठीक है भाई इसको देखते हैं। रूट के अंदर तो यहां पर क्या लिखोगे, फॉर फॉर्मेलिटी के लिए हमें यही लिखना है सारे क्वेश्चन में, एफ एक्स को रियल होने के लिए, एफ एक्स को रियल होने के लिए बच्चों nine minus x square greater than equal to zero होना चाहिए।
ठीक, तो नाइन माइनस एक्स स्क्वायर, तो इसका मतलब x square less than equal to nine हो गया ना। हमने एक्सरसाइज 1.1 में ही ये सब कुछ बताया था बच्चों, एक्सरसाइज इसमें। तो यहां से माइनस थ्री से प्लस थ्री होता है, इसको बोलते हैं वेवी कर्व मेथड। क्या बोलते हैं बच्चों? Wavy curve method. हमने कुछ कुछ इसमें बता रखा है, बता रखा है ना। आप सीक्वेंस वाइज NCERT के हमारे वीडियो सॉल्यूशन देखा करो, आपको सारे मिल जाएंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, तो माइनस थ्री से प्लस थ्री हो गया, यानी डोमेन आपका आ गया, यानी इस फंक्शन का डोमेन माइनस थ्री से प्लस थ्री, क्लोज इंटरवल क्योंकि इक्वल है। ठीक है, तो ये कुछ कुछ आपको याद रख लेना है। सर क्या याद रखेंगे? देखो x square greater than equal to a square है, तो x greater than equal to a और less than equal to minus a, ये वाला एक ध्यान देना है। ठीक, दूसरा x square less than equal to a square, तो x प्लस ए और माइनस ए के बीच होगा, ये याद रख लेना है। ठीक है, तो ये दो चीज आपको याद रख लेनी है, सीधे डायरेक्ट यूज कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है? ओके, अब इसी को और आगे देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन एकदम आसान, इसमें डोमेन रेंज का भी झंझट नहीं है, सीधे मशीन वाला काम है। एफ एक्स दे रखा है आपका two x minus five, F x क्या दे रखा है? टू एक्स माइनस फाइव दे रखा है। तो इसका मतलब राइट डाउन द वैल्यूज, तो दैट इज एफ जीरो है ना, तो एफ जीरो ये आपका आ जाएगा। थोड़ा सा यदि हम इसको ऐसे देखते हैं तो एफ जीरो क्या आ रहा है, एक्स के जगह पर जीरो रख दो भाई, तो माइनस फाइव, देखो टू इंटू जीरो माइनस। फिर लेते हैं एफ सेवन, तो x के जगह पर सेव, एफ सेवन क्या आ जाएगा आपका, यहां से चलो इधर करते हैं, F seven two into seven minus five, fourteen minus five only nine. ठीक, एफ ऑफ माइनस थ्री लेते हैं, तो एफ ऑफ माइनस थ्री यानी f of minus three, x के जगह पर माइनस थ्री रखना है। ठीक, ये तो यहां से आ गया माइनस सिक्स माइनस फाइव यानी माइनस इलेवन। ये तो देखो कितना आसान है, जस्ट इक्विवेलेंट टू मशीन काम कर रहा है। x के जगह पर जीरो तो x के जगह पर जीरो, सेम वही माइनस थ्री, सेम वही प्लस सेवन। ठीक, चलो आगे चलते हैं। यहां पर भी वही करना है बच्चों। देखो The function T which maps temperature, T का मतलब टेम्परेचर है, in degree Celsius into temperature in degree Fahrenheit, इन दोनों के बीच का ये रिजल्टेंट होता है। पहले से भी आपको याद है ना ये, ठीक है सर, ये रिलेशन तो याद है, बचपन से यूज कर रहे हैं। ये फॉरेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में कैसे लिखते हैं, है ना। तो यहां पर आपको टी जीरो क्या होगा, टी ट्वेंटी एट क्या होगा, टी माइनस टेन क्या होगा, और the value of C when T of C, ये सारा। तो देखो फर्स्ट वाला है ना, यदि आप इसमें देखते हो T as a function of C दिया हुआ है nine C upon five plus thirty two, तो आपका फर्स्ट वाला पार्ट टी ऑफ जीरो, तो टी ऑफ जीरो सी के जगह पर जीरो, तो nine into zero by five plus thirty two यानी ओनली थर्टी टू। सेकंड वाला part T of twenty eight, T of twenty eight, इसका मतलब nine into twenty eight by five plus thirty two, ठीक। तो ये कर लेते हैं। अब नाइन इंटू ट्वेंटी एट, ये तो भाई कुछ कैंसिल तो हो नहीं रहा है, तो टू एट्टी, टू एट्टी में से थर्टी चला गया तो टू फिफ्टी बचा, माई और प्लस टू यानी टू फिफ्टी टू हो गया, है ना, टू फिफ्टी टू हो गया। और ये हुआ thirty two into five that is one sixty, ये डिवाइडेड बाय फाइव, तो ये आ गया आपका हाँ three hundred four hundred twelve by five, यही ना, एकदम सही बोल रहे हो, ठीक है सर, एकदम सही। तो इस तरीके से हमने ये सेकंड भी निकाल लिया। थर्ड वन देख लो, थर्ड वन में क्या कह रहा है, टी ट्वेंटी ए, अच्छा यही तो निकाले थे, थर्ड वन तो ये कह रहा है ना टी माइनस टेन, तो टी ऑफ माइनस टेन, तो nine into minus ten upon five plus thirty two, यही है, ये हो जाएगा। तो यहां से अब आपका आ गया, तो माइनस से कट गया, तो ये आ गया आपका minus eighteen plus thirty two, ठीक। तो ये कितना आ गया फोर्टीन ना, ये आ गया फोर्टीन, यानी तीन पार्ट आ चुका है। फोर्थ पार्ट हम यहां पर निकाल लेते हैं बच्चों, ये वाला यहां पर देखो fourth part, the value of C when T C, अब यानी सी निकालना है जब यही दे रखा है राइट हैंड साइड, तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा टू वन टू ये दे रखा है, this is equal to nine C by five plus thirty two, तो यहां से नाइन सी बाई फाइव आ गया टू वन टू माइनस थर्टी टू, तो वन एट्टी ना, ठीक है सर, वन एट्टी, यहां नाइन से ये कट भी जाएगा, वन एट्टी और नाइन कट गया ना, तो ये ट्वेंटी बचा, यानी C is equal to hundred.
बचा ना, ठीक है, हंड्रेड लग रहा है क्या, ठीक है हंड्रेड। तो c is equal to hundred. तो ये आपको सारा का सारा ध्यान देना है कि किस तरीके से फंक्शन दिया हुआ है तो x दिया रहेगा तो fx पूछा जाएगा, fx दिया हुआ है तो x पूछा जाएगा। तो भले आसानी से ये सारे क्वेश्चन हम कर सकते हैं बच्चों। क्लियर? चलो आगे चलते हैं, एकदम आसान है ये भी। Find the range of each of the following question. यदि x दिया हुआ है रियल तब तो ठीक है, लेकिन उसके साथ ही साथ यहां पर दे दिया है x ग्रेटर देन जीरो, है ना, तो फिर अलग बात है। यहां x स्क्वायर है और यहां तो x है, कुछ नहीं सोचना है। तो रेंज का मतलब मिरर इमेज ऑफ डोमेन होता है, ठीक है सर। देखो x दिया हुआ है ग्रेटर देन जीरो, हमें यहां पर जरूरत तो माइनस टू माइनस एक्स की है, तो हम माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये लेस देन जीरो हो गया, ठीक। यानी यहां से हम तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, वही रह जाएगा minus three x less than two हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब टू ऐड कर देते हैं तो टू माइनस थ्री एक्स, दोनों में टू ऐड कर दिया तो लेस देन टू हो गया। और यही तो एफ एक्स है बच्चों, यानी यही एफ एक्स है, लेस देन टू हो गया। अब एफ एक्स का वैल्यू टू से कम है, टू से कम स्टार्ट कहां से होता है real line, minus infinity open interval, यानी रेंज जो है ये आ गया आपका माइनस इंफिनिटी से केवल टू, ये आंसर आ गया। अब सर ये ओपन और क्लोज कैसे लिखते हो भाई साहब, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। कैसे याद रख लेंगे सर, जिसमें अनइक्वल होगा, नॉट इक्वल है, एक्सक्लूडिंग है तो ओपन इंटरवल, एक्सक्लूडिंग नहीं यानी इंक्लूडिंग है तो क्लोज इंटरवल, और इंफिनिटी माइनस इंफिनिटी के साथ तो हमेशा ओपन इंटरवल ही यूज होता है, क्योंकि वो सिंबॉलिकली नंबर लिए जाते हैं, कोई नंबर होते नहीं है, ठीक है। चलो अब आपको ध्यान दे देना, अगला क्वेश्चन दे, देखते हैं। एक्स रियल है, एज एक्स यदि रियल है बच्चों, इसका मतलब एक्स स्क्वायर तो always greater than equal to zero होगा, x square always greater than equal to zero, यहां जरूरत है, दो ऐड कर दो तो two plus x square always greater than equal to two होगा। यहां एफ एक्स हो गया तो यही एफ एक्स है आपका, बस आंसर आ गया greater than equal to two. तो यहां से रेंज कितना आ जाएगा, range of the function, so range आ गया आपका, रेंज दो से ज्यादा आया, अब दो से ज्यादा कहां तक, इंफिनिटी तक ना, ठीक है। ज्यादा मतलब इंफिनिटी, ऊपर में इंफिनिटी है, ग्राउंड के नीचे माइनस इंफिनिटी है, तो बस ये ध्यान देना है आपको, ठीक है, अच्छे से लिख लेना है। क्लियर है बच्चों? तो ये अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान दे देने हैं, ठीक। चलो अब आगे चलते हैं।
एफ एक्स देखो एक्स है, कोई जगह नहीं दिया है ही नहीं। एक्स यदि रियल है, एक्स रियल है तो एफ एक्स भी तो एक्स है, यानी एफ एक्स भी रियल होगा, एफ एक्स ही तो एक्स है बच्चों, तो कुछ सोचना ही नहीं है। और एफ एक्स के वैल्यू को ही रेंज बोलते हैं, that is range is equal to R. F x के वैल्यू को ही रेंज बोलते हैं, तो range is equal to R, ये आंसर आ गया। This is the answer, यानी ये वाला पहले का आंसर है, दूसरे का और तीसरे क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। तो ये अच्छे से हम निकाल सकते हैं। तो देखो बच्चों 2.3।